Audio Jungle.
देखिए जो क्वेश्चन दिया गया है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें छत्तीस, पैंतालीस, तिरसठ, साठ से पूरी पूरी विभाजित किया जा सके, मतलब कि उस संख्या का ज्ञात करना है। तो छोटी से छोटी का है तो लसा निकालेंगे। तो देखिए हम लिख रहे हैं संख्या को और यह पूरी संख्या हमने लिख दिया है। <clears throat> अब सबका LCM निकालेंगे तो देखिए LCM आसानी से हम निकालते हैं। सबसे पहले छत्तीस का खंड करेंगे, ठीक है। तो दो दो तीन तीन इसका खंड हो गया। अब हमें पैंतालीस के लिए नौ पचे पैंतालीस होता है तो नौ है, पाँच नहीं है तो पाँच लिख देंगे।
पाँच पाँच।
तिरसठ है तो देखिए सात नौ तिरसठ होता है तो नौ है, सात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे अड़सठ के लिए देखिए ये साठ था, ठीक है। तो साठ के लिए हम पूरा जब गुणनखंड करेंगे तो यह इसी में आज गया है। देखिए पंद्रह और यहाँ पे पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ हो गया। अब जब सबका हम हल करेंगे तो ये बारह सौ साठ होगा और यही हमारा क्या होगा, उत्तर होगा, ठीक है। चलिए धन्यवाद, इसको हल कीजिएगा। देखिए ये दिया गया है क्वेश्चन कि तीन पैमाने क्रमशः चालीस सेमी, पचास सेमी, साठ सेमी के हैं, वह कम से कम लंबाई क्या होगी जिसको ये तीनों पैमाने सही सही माप सके हैं। तो जानते हैं कि कम से कम का है तो लसा निकालना है। तो लसा निकालने के लिए सबसे हम इसको पहले तोड़ेंगे तो दो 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 पाँच, क्योंकि आठ पाँच चालीस हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए बस एक पाँच डाल देंगे तो पचास का हो जाएगा।
एक पाँच चाहिए।
अब साठ के लिए हमें केवल एक तीन डालना होगा, ठीक है, ये हो गया।
तीन हो जाएगा।
जब इसको हम हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका छः सौ सेमी या छः मीटर।
छः सौ छः सौ।
जिस तरह से आपका दे ऑप्शन उस तरह से कर सकते हैं। तो इसका यही होगा, अतः वह सही सही पैमाना क्या होगा, यही होगा। ओके, टाइप नंबर चार है <clears throat> लसा से शेष पर आधारित प्रश्न ये है। अब ये दिया गया है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें यदि आठ, नौ, बारह तथा पंद्रह से भाग दिया जाए तो शेष सदैव एक बचे। यहाँ पे ये संख्या के रूप में है, ठीक है, एक बचे संख्या के रूप में, एक शेष बचे। तो इस रूप में हम सबसे पहले हम जितना भी संख्या दिया गया है, जैसे आठ हो गया, नौ हो गया, बारह हो गया एवं पंद्रह हो गया, सबका लसा निकालेंगे तो ये हो जाएगा दो इंटू दो इंटू दो, इसका होगा तीन इंटू तीन, क्योंकि नौ हो गया। अब बारह लेना है, देखिए तीन दूनी छः दूनी बारह हो गया ख़त्म, बस इसमें एक पाँच दे देंगे तो ये हो जाएगा।
हजार।
तो यहाँ पे देखिए पाँच दूनी दस, दूनी बीस, दूनी चालीस, चार तीन बारह तीन छत्तीस, ये हो जाएगा तीन सौ साठ। और सदैव कितने बचने के लिए कहा है, सदैव शेष जितना शेष बचता है उतना हम योग कर देते हैं, प्लस वन, ये हो जाएगा तीन सौ इकसठ, और यही इसका क्या होगा, उत्तर होगा। अगला जो क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है कि वह <coughs> छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें ज्ञात कीजिए जिसमें चार पाँच छः सात, चार पाँच छः सात आठ से भाग देने पर शेषफल इतना बचे। तो ध्यान दीजिएगा, पहले वाले के लिए पहला दिया गया है, दूसरे वाले के लिए दूसरा, और इसी तरह क्रम में दिया गया है। तो चार में से अगर तीन घटाएंगे तो एक आ जाएगा, पाँच में से चार घटाएंगे तो भी एक आ जाएगा, अर्थात सबका अंतर बराबर होगा। अब इनका हम लसा निकालेंगे तो ये लिख देते हैं चार इंटू पाँच इंटू यहाँ पे तीन लिख देंगे, यहाँ पे सात लिख देंगे, यहाँ पे दो लिख देंगे। तो इसका जब हम गुणा करेंगे तो कितना बचेगा, ये कितना आएगा, तो ये देखिए ये आ जाएगा चार पच्चीस बीस और दो मान लें तो ये छः छः दूनी बारह, बारह सत्ते चौरासी, मतलब आठ सौ चालीस होगा। और कहा है कि ए, कितना बच रहा है, एक, तो जितना बचता है उतना हम यहाँ पे अंतर कर देते हैं, अतः चार सौ कितना हो जाएगा, आठ सौ उनतालीस हो जाएगा।
एक उनतालीस आठ सौ उनतालीस।
और यही इसका क्या होगा, उत्तर होगा। देखिए आगे जो ये संख्या दिया गया है कि पांच अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए <clears throat> जिसमें इतना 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 से भाग देने पर प्रत्येक दशा में इतना इतना इतना। तो देखिए इनको भी हम उसी प्रकार से घटाएंगे। जब इनको घटाएंगे, जैसे बीस में से पंद्रह गया पाँच, पच्चीस में से बीस गया पाँच, मतलब सब में शेष पाँच बचेगा। तो पाँच वाली बात कहानी बाद में होगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा, ये पाँच अंक का इकाई दाई सैकड़ा, हाँ हो गया पाँच अंक का। और इसमें इन तीनों का लस पच्चीस, बीस एवं तीस का लस जो निकालेंगे तो तीन सौ होगा। यहाँ पे लिख देंगे तीन सौ। अब इसमें हम क्या करेंगे, भाग देंगे तो तीन बार जाएगा और तीन बार में ये हो जाएगा नौ सौ। कितना हो जाएगा, नौ सौ। तो यहाँ पे लिख देंगे नौ सौ, बचेगा सौ, ऊपर से उतारेंगे पुनः एक जीरो, पुनः तीन बार जाएगा नौ सौ होगा, पुनः बचेगा सौ। मतलब कितनी बार गया, तैंतीस बार, परंतु कुछ बचा है, अतः कुल मिलाकर इससे एक अधिक बार लेते हैं, अतः चौंतीस बार जा सकता है, क्योंकि हमें चार अंक पाँच अंक का लाना है तो अधिक चलते हैं और कम लाता लाना होता तो एक कम आते, तो चौंतीस बार। अब चौंतीस से तीन सौ में क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, जो भी आएगा उसमें जो अंतर होगा हम कराएंगे। तो पहले देखिएगा ये हो गया तीन सौ इंटू ये हो गया चौंतीस, कितना बढ़ जाएगा, तीन चौके बारह, तीन दूनी छः एक सात, तितरी का नौ, नौ एक
तिथिर के नौ।
दस।
दस, ये होगा तीन चौके बारह, एक तितरी का नौ एक दस हो जाएगा और दो जीरो यहाँ पे होगा।
जीरो।
और कितना यहाँ पे शेष बच रहा था, जो भी बच रहा था वो हम क्या कर देंगे, घटा देंगे।
टाइप नंबर पाँच, समावर्त पर आधारित प्रश्न दिया गया है कि इतने के निकटतम वह संख्या ज्ञात कीजिए जो चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन से पूरी पूरी विभाजित हो जाए। तो देखिए, सबसे पहले जो भी संख्या दिया जाता है उसका हम लसा निकालते हैं। संख्या दिया गया है चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, ये हो जाएगा दो दो दो, पाँच। पैंतालीस का जो करना है हम दिखा देंगे कि तीन तीन, क्योंकि पाँच है और नौ, नौ पाँच पैंतालीस हो जाता है। और यहाँ पे पचास लाना है तो पाँच दूनी दस और एक पाँच लिख देंगे तो हो जाएगा पचास। यहाँ पे पचपन मतलब ग्यारह। सबका जब हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा अंठानवे डबल जीरो, ठीक है, एक सौ अंठानवे डबल जीरो। अब संख्या जो दिया गया है उसमें इससे हम भाग देंगे, ये हो जाएगा पाँच चार पाँच चार सात, जो भी दिया गया है संख्या, ये होगा अंठानवे डबल जीरो। कितनी बार जाएगा? दो बार।
दो बार।
दो बार में ये हो जाएगा,
छत्तीस।
इतना हो जाएगा दो बार में। अब इसको हम घटाएंगे तो जो भी बचेगा, मतलब मान देख देख लीजिए यहाँ पे बचेगा इतना बचेगा। अब इसमें भाग नहीं जाएगा तो हमारा कितना बार भाग गया है? दो बार। इससे एक अधिक बार लेकर इसमें हम गुणा कर देंगे, मतलब कि एक सौ अंठानवे डबल जीरो में दो बार गया है, कुछ बचा है, इसलिए हम एक अधिक मतलब कि तीन से गुणा करते हैं। और जब तीन से गुणा करेंगे तो इसका मान हमारा आ जाएगा पाँच सौ चौरानवे डबल जीरो, और यही हमारा क्या होगा? उत्तर।